लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें पीश्वर की मर्जी से इंसान इस धर्ती पर जन्म लेता है माबाप, घरगाओं और कुछ रिष्टों से बंद कर उसका पच्पन गुजर जाता है फिर जवानी के रिष्टों को लानता हुआ, वो अपनी तकदीर बनाने की सोचता है अपना गाउं छोड़, अपने घर से दूर निकल जाता है देश पर देश खूंगता है, जहां से एक से एक लोग मिलते हैं एक से एक खुबसूरत मनजर दिखाई देते हैं, जो उसे वही बस जाने के लिए मजबूर कर देते हैं आखिर सुन्दरता का तो कोई अंध नहीं, पर सच्चा इंसान अपने बादों को कभे नहीं भूलता किस्मत बनाकर वो लौट जाता है, अपने घर जहां उसके अपने उसका इंतिजार कर रहे होते हैं लौट के आना ही विधे का विधान है, जैसे इंसान उमर गुजार कर एक दिन वहीं लौट जाता है, जहां से वो आया था को आद सकता है। कर दो कर दो कर दो कर दो परदी मालकीन यह यह तस्वीर छुनजुनुपूर के चौधरी सूरज मल जी के कलोटे बेटेची है कम से कम सो रिष्टी दस तक मार रहे है उनके दर्वासे पर मैंने सुचा यही मौका है तो दुनी चारका अपनी राधा पीटिया के लिए खुब जमेगी न लड़का तो अच्छा है मुझे पसंद है माजी आपको पसंद है लेकिन आपकी लाड़ली को पसंद आए तब न यह सात्वा रिष्टा है माजी आज तक छे को तो इंकार कर चुकी है अगर ऐसे इंकार करती रही तो घर में कुवारी बैठी रहेगी पाजी आप एक दफे उसके साथ बात कीजिए उसका दिल टटोल लीजिए कि आखिर वो चाहती क्या है तेरा नाम मेरा नाम तेरा दिन मेरे शामिक हो गये जब दोलो तेरा दर मेरा घर तेरा दिल मेरा दिल मिल गए जब ये दोनो बूल के सारी दुनिया को हम तो चले है अपनी मंसिल को तेरा नाम मेरा नाम तेरा दिन मेरे शामिक हो गये जब दोनो तेरा दर मेरा घर तेरा दिल मेरा दिल मिल गए जब ये दोनो जब नाम तो जब खेरा दिल मेरा घर दोनो चुप चुप रहना मुश्किल सहना जवा दिलों ने कब है माना प्यार के अंदर वो ताकत है चुक चाता है सारा जमाना दोड किनारे दर्या बहना यही महाबत ने है जाना तेरा नाम मेरा नाम तेरा दिन मेरी शामिक हो गए जब दोनो तेरा दर मेरा घर तेरा दिल मेरा दिल मिल गए जब दोनो तेरा दिल मेरा दिल मेरा जब दोनो हाथ पकड़ और वादा कर सारी उमर तुम मेरी रहोगी प्यार करेंगे जी जान से लिख देंगे हम आसमान पे तेरा दिन मेरी शामिक हो गए जब दोनो तेरा दिल मेरा दिल मिल गए जब दोनो आ, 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 भुरी दिसादी दिलियां को हम तो चले अपनी मंजिल को करेंडीएंटा अरियो, शान्ती देखा हो कौन है आ चाहदरी कहलाशनांत, नमस्कार ओ भाई साब आप कुछ बीश साल आपके चर्चे शुनते आ रहे थे आज दर्शन हुए वैसे, आज अचानक आप दोनों की मुलाकात कैसे हुई अभी जी यूँ गाउं के काम से कलेक्टर साथ से मिलने आये थे तो उस कलेक्टर साथ की कुरसी पर ये बैठे मिले अब ये पता नहीं था कि अपनी सरकार ऐसे लोगों को भी इतनी बड़ी पोस्ट पर रख लेती है अफिस में ये आद्सा हुआ गले मिले और फिर यहां तक चले आए आएए बैची ये तस्वीर है ये मेरा बेटा विक्रम है तो फिर तुम्हारा बेटा है कहाँ नजर नहीं आए वो आपने किसी दोस्त के घर गया है क्या बात है इस नदी से कहना कि अपने साथ मुझे भी बहा के लिए जाए इतना आसान नहीं है छोड़े कलेक्टर बाबु ये आपका शहर नहीं है जहां कानून और न्याय आपकी मुठी में है ये गाउं का मामला है अगर लोग आगए शोर मच गया तो चूतों और मुखों की वो कलेक्शन मिलेगी कि उमर भर के लिए आपके खजैरी उठ जाएगी क्या करना यार मौसम एक काम करो विक्रम बाबु किसी तरह इसे गाड़ी में बिठा लो फिर राना के स्पीड देखना रास्ता मेरा मंजिल आपकी मैं इससे रास्ता पूछता हूँ हाँ सुनो हम मसाफिर है रास्ता ही भूल गए ये में रोट किदर है क्या किदर है पक्की सड़क हमें शहर जाना है ओ शहर जाना है यहां से थोड़ी ही दूर है बाबु जी वो सामने कच्छी सड़क है ना कौन जी कच्छी सड़क वो सामने कच्छी सड़क वहां जाएंगी तो पक्की सड़क अपने आप आप आज जाएगी अरे कच्छे से पक्के में कौन जाना चाहता, सुनो तुम मेरे साथ चलो, गाड़ी में मुझे रस्ता बतादो, मुझे बालू नहीं रस्ता ने नी बापजी, मुझे जाने दीजी मैं शहर्च हूँ, मेरे पास बहुत पैसे है मैं तुम्हे अच्छे चुंके ले दूगा, ये तुम्हे आव मेरे साथ आचो, देखो गाड़ी में आओ ना तुम्हे करें बापजी, मैरे बुझे जाने चाहरा मुझे चाहरा मुझे अरे पगड़ों से कलेक्शन भाग रहे है तरी भाग पीछे अरे, ओ मेरे कलेक्शन अरे, देखो, देखो कोई रहे ये तुम्हे कलेक काके रहुँगा अचो तुम्हे याद है नागिने चैनी भाग के लड़की की चीख तुसरा जंगल में मंगल कॉन मना रहा है जा भाग के अचो उन्हे जाए मचाओ अरे, पाँ पाए अरे, अरे, एले अरे, काँ पाँ अरुम्हे पाँ अरे थेरो बबू, थेरो जरार, देखो, जो कुछ तुमने किया, वो हमने देखा, रामकस्म बड़े जालिम हो, और गाउं की जद को लूटकर यूँ भागने नहीं दूँगा, समझे, मैं एक आवास दूगा ना बबू, तो सो आत्मी आएंगे, और दो सो हाथ तुम्हारी करतान परकडएंगे, समझे, जाते क्यों, जितने पैरसी है ना, तुम्हारे पास वो निकाल दो, अचलते परो, यह लोटे, कुटा गईंका, इमान डाली का धन्दा करता हूँ बाबुजी, हाई, उच्छा आत्मी हूँ, यही जबान अवेशा बंद रहेगी, ऐसी जलीरोगिनोनी हरकत, हमारे गाउं का खुछाद भी नहीं कर सकता, इस बात सा पुरा यकीन है मुझे, कोई बाद से कमीन आकर, हमारे गाउं की इजद को मट्डी में रोंद कर, भाग गया है, कब तक भागेगा वो, कब तक बचेगा, जिस दिर हत्ते शड़ जाएगा कमीने को फात ही लगवा दूँगा, रामकसम पत्तर मार मार कर उस कमीने का सट तोड़ देगी, पस एक बार पता दो चले कि ये काम किया किस कमीने ने है, हाँ, हाँ, विक्रम, हमें चार-पांच रोज के लिए सरकारी काम से यह रुखना पड़ेगा, तुम बसन पूर चले लेकिन रिष्टे-विष्टे की बात को पक्का में समझेगा, अब तुझे क्या देखना है, मैं तो चौदरी साब को देखते ही समझ गई थी, कि वो लड़की कैसी होगी, लाखों में एक, अब तो ये देखना है, कि हमारे घर की कलेक्शन उसे पसंद आती है या नहीं अरे-अरे, ये क्या कर रहे हो? कौन हो तुम? इस तरह से क्या देख रहे हो? तुम्हारे हिम्मत कैसे हुई जो गाड़ी चला कर चौदर की कैल आशनात की हवेली की सीडियों तक आकर खाड़ा हो गया हूँ, अब ज़्यादा गुस्सा ना कीजिए और हमें पहचानने की कोशिश कीजिए जिसे कभी देखा ना हो, उसे पहचानोंगी खाप हम कौन साहब से दसवर मिल चुके हैं, लेकिन अच्छी तरह से जानते हैं, पहचानते हैं कि आप रादा है, चौदरी साहब की एकलौती बेटी है, मैक्टर तक पढ़ी है और बड़ी जिद्धी है और आप है कौन? अरे, अब भी नहीं पहचाना? आप कोई भी जीत हो, यहां से चलते बनिये, विक्रम जीत, यानि के चौदरी साहब ने राज अपने दिल तक ही रखा, आपके दिल तक हमारी बात पहचाई ने उन्होंने, तब इस से बात करो, नादा है, अरे, किस पर गुस्सा हो रही हो, विक्रम जीत, ओ बेटा, तुम जीते रहो, जीते रहो, आउ अंदर रहो, मा, यह है विक्रम, मेरे दोस्त इंदरजीत का लड़का, वो जो कलेक्टर है न, मैं परसोन के बारे में बात में कर रहा था, हाँ हाँ, याद आया, अपनी राधा बिटिया के लिए न, लो शर्मा गई, बढ़ी शर्मीली है, और जावना पड़े, या फसलिप पे, ये कैश तो कलेक्ट करना ही होगा दरजू, कितनी देर लगा जी तुमने आने में, तुम आने के बात कर रहे हो, मुझे तो लोटकर जाना पड़ रहा है, शहर से बाबुजी के कलेक्टर दोस्त का बेटा आया है, मैं उसे गाउ घुमाने निकली हूँ, उसे चोटे जर्ने के पास छोड़कर तुमसे सिर्फ राधा, सुना, वो मुझे ढून रहा है, मैं चलते हूँ, देखो राधा, अगर अभी तुम नहीं रुकी, तो आज रात मैं तुमसे मिलने आउँगा, तुमारी घर की छट पर, नहीं नहीं, ऐसा घजब मत करना, मैं नहीं आउँगे तुमसे मिलने, मुझे कुछ नहीं पर अच्छा हुआ के आप मौत के मुझे में खुद ही चले आए, मैंने मुझे बंद करने के लिए हड़ी दी थी, हड़ी घले मैटा की जो भौग रहा है, वैसे आपने उस लड़की की इजत लूटने के लिए दिये थी, बात यहीं तक रहती, तो मैं भौगता भी नहीं, पर उस लड़की ने अपनी जहान दे दी, बाबू, दीरे, दीरे, सारे गाउने चौपाल में उसकी लाश के सामने बैठ कर यह कसम खाई, कि जिस दिन वो लफंगाउने मिल गया, वो उसकी जहान दे ले लेंगे, मैं राधा से शादी करना है, मालने थोड़ी आयो, ते बा मैं तुझे इतनी हड़ियां दूगा, इतने बाद किसी के कानों तक नहीं पहुँचनी चाहिए, समझ गया, हावजूर, हावजूर, किसी को ख़पर नहीं होगी, क्यों मैटा, घुमाए, हाज जी अंकल, इसा लगा हमारा गाउन, बहुत अच्छा अंकल, इसा लगा हमारा यह च्छा अंकल, यह च्छा तो कितनी खुपसूरत है, मालिक सरपनजी आपसे मिलने आए, आराओ, जी, बैड़ा मैं एक दो मिनिट पर आता है, जी अंकल, बादा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी, कहो, नहीं, यहां नहीं, च्छा पे सबके सोजाने के बाद, सबके जाकते हैं क्यों नहीं? सबके जाकते हैं जो नहीं कह सकता, यही तो समझाना चाहता हूं तुम्हें, च्छत पे चाननी रात में. दादी मा आगे, दादी मा, यहां आईयो, हमारे साथ बैठे. तो फिर च्छत पे मिलते हैं रात को? नहीं, मैं रात को जल्दी सोचाती हूं. उन्हें जगाते हूं तुम्हें? अरे, घर पे किसी ने देख लिया तो? कोई नहीं, चुपचा पाज हूँ. तो फिर तहरा, रात को लाते हैं. अलो, दादी. कैसे हो विदा? लीजिये, अब ये भी मिलना चादते हैं चाननी रात में छत पे. हाँ, चादरी क्यलाशनात के घर की छतना हुई, आगरे का ताज मैल हो गया. पिर जो? पिर जो? कहा होगा? बिर जो? बिर जो? बिर जो? पता नहीं, आया भी है कि नहीं? हाँ, कोई? रादा? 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 अन्य भाई, जत में जाननी रात में दिल की बात करनी है. रादा? को रादा? रादा? को रादा? को रादा? को रादा? तुम मेरी सांसों में बसे हो, बिर्जू. तुम्हें देखते ही, मैं अपनी सुच बुद्खों बैठती हूँ. उचसे कभी अलग मत होना, पर तुम्हारी बिना जी नहीं सकूंगी. जानती हू, रादा, तुम्हारी च्छत के ऊपर एक और च्छत है, यह अस्मान, जिसपे हम सब की किस्मत लिखने वाला बैठा है. उसने ऊपर से ही हम दोनों के मिलन कर संजुक लिखकर बेजा है. इस धर्थी की कोई भी ताकत हम एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकती. राधाँ! चौर! चौर! चौर दादी, मैं हूँ, विक्रम, विक्रम! क्या हुए, बेटा? तुरी सा क्या धूल रहा है? दाधी, क्या हुए, क्या हुए, मुझे बहुत प्यास लगी तो मैं सोई का दर्वार समझ के अंदर आ गया. लगता है राधा आज पानी रखना भूल रहा है. भूल रहा है, दाधी, आज करो, बहुत कुछ भूल जाती है. चौर चाहनी रहा है. कुछ नि, कुछ नि दाधी, आप सोजा. मैं चल दूँ, कल मिलूँगी. राधा, सुनो तो. तिर्चू, विक्र मारा है. क्या? अब क्या करें? जादी. उपर. राधा? राधा? राधा मैं आ गया? राधा? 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 राधा, चाहनी रात खतम हो जाएगी. सवेरा हो जाएगा. मुझे तुमसे दिल की बात करनी है, राधा. अब छुपो मता जाएगा. अब उट. अब उट. चौर. चौर. कौन चिलना रहा है? चौर. दिल की बात करनी थी. पदा ने कहाँ चली गई? चौर. पुष्टाओ, पुष्टाओ. पुष्टाओ, पुष्टाओ. बारो. ठावर, ठावर. अब तुम्हें च्ट में क्या कर रहा है हो? अंकल, रादा घर में नहीं है. क्या कह रहा हो? रादा भाग गई है घर से. क्या बख रही हो तुम? अपने कमरे में सो रही होगी. वो अपने कमरे में नहीं है. आउँ, मैं आप लोगो दिखाता हूँ. रादा थाक पे जावा नहीं है. क्या क्या बेड़ेंयों. म HOR. सो रही है? अप आप कम्बल अटा कर देखो, रादा नहीं है, बbn लगोन क्या रही है. बबें, बढ़ी था बढ़त falz grandma.. उmersब से. अरौ Ε. आथी राद को परिशान कर दिया इसने कि तो राधा नहीं है कमरे में, मैं तो घंबराई गई थी अरे क्या हुआ, समालो, समालो देखाओ खागरी आते, चलो, चलो यार, कल जो वो मेरे साथ गुमने गई थी तो अचानक मुझे छोड़कर करें गायब होगे कल रात वो अपने कमरे में भी नहीं थी मैंने उसके कमरे में, दूसरे सब के कमरों में, छट में सब जगा देखा और वापस देखा तो अपने कमरे में थी हुजूर, इस बीच वो कहां थी? यही तो राज, मैं चाहता हूं रामकसम कौँ थी? किसी के साथ, किसी की आखो में, किसी के दिल में किसके साथ, किसकी आँखों में, किसके दिल में वो है क्या उजूर, इस सुबा से हरे-हरे नोटों के दर्शनी नहीं हुए ऐसा लगता है जैसे सब जगा पीलिया हो गया है एक ये ना पीलापन उजूर एसा है उजूर, अगर आप मेरा पीलापन दूर कर देते हैं तो मैं आपकी परेसानी दूर का दूर आराम कसम हंडी चाहिए ना, हंडी परेले, पॉनो, कौन है वो पॉनो इस रादा के पीछे भी एक क्रिस्टन कनिया है जिसकी तान सुनते ही वो अपनी सुथ-फुथ खो बैखती है छोड़ो ना, जानी तो, जानी भी तो ना माने दिल मेरा, तुम ना जाओ फूचे पहाडों से गिरता हुआ ये जर्ना ऐसी बहारे तो आएंगी फिल कभी ना हमारी जान जाती है जरा धैरो चले जाना ये नदी आगेत गाती है जरा धैरो चले जाना ना रहे सकू तेरे बिना दो पल भी में ओ जान जा ये दूरिया ये फासले बिट जाएं अपने दर्मियां रुक जा तू ना जा जा मेरी ना जा ना ना रुखो ना जाने जा अब जाने तो दिल वा पंचे भी निकले घर को छोड़ो खलाई सया बोले मेरा अमना पलका रहा वाटा आगे दाड़ी सचना अमारी जान जाती है जरा ठैरो चले जाना ये नदिया देत जाती है जरा ठैरो चले जाना कर तो. प्राण मा जा बोले जाना झाल तरे जोले जाना झाल ऑगे ना छेड दिल के तार तू मुश्के बड़ी हो जाएगी तो फान जागेंगे सलंग कश्ति देती हो जाएगी ना राख आओ जाने दो जा मेरी जाने दो ना ना छोड़ो ना जाने दो जाने भिट्टो ना माने दिल मेरा तुम ना जाओ उचे पहाडों से गिरता हुआ ये जरना ऐसी बारे तो आएंगे फिल कभी ना हमारी जान जाती है तरा धैरो चले जाना ये लदिया गीत जाती है तरा धैरो चले जाना वावा आपको इश्क हुआ और बिल्ली रास्ता काट गई हमारे होते हुए ये कैसे हो गया विक्रम बाभू बिल्ली हो या बिल्ला उसकी गर्दन मरोड़ देते हैं तुम आज ही रात बसंद पो चले आओ पिर जो कल सुबह का सुरज ना देख सके नहीं देखेगा आप तो जानते हैं विक्रम बाभू मैं अलागी टाइप का आदमी हूँ इसलिए अटैक भी अलागी टाइप का होगा आपने शिंत होके सोजाईए उसे मैं जगा देता हूँ हूँ 五 Shop का ऑमैं ए위 तोपने प्रों गोड़ी मैं एप हूँ हुआ हूआ जोड़ उखचा पनलित पिर की वजसे बcias से घमねख भूगs उबेगा उज ने खु़ुआ जख हुआ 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 आप लोग, लोग! लोग, किसे बजा तुझे? लोग, जाओं लोग! लोग, किसे बजाओं? लोग! लोग, उसने! ए, कौन है तू? क्यों मेरा रास्ता रोक के खड़ा है? मरने का इरादा है, तो किसी और की गाड़ी के सामने जा! मेरा इरादा तो मरने का नहीं है! पर तेरा इरादा मुझे मारने का जरूर है! गुंडे भिजवाकर हमला करवा है मुझे मारने की कोशिश की! कैसा हमला? कैसे गुंडे? अला तुझे मारके मुझे क्या मिलेगा? शाहिद तु यह समझ रहा होगा कि मुझे मरवा कर तू राधा को पा लेगा तेरी यह मचाल कि अपनी कंदी सबान से राधा का नाम ले वो मेरी होने वाली मंगेता रहे तुभारा राधा का नाम लिया तो मैं तरी हस्ती मिटा दूँगा मेरी हस्ती मिटाने के लिए तुझे दूसरा जनम लेना पड़ेगा कमीने जब तरी भेजे हुए छे किराई के गुंडे मेरा कुछ नि बिगाड सके तो तू मेरा क्या बिगाड़ेगा? देख फिकरम, मेरे और राधा के बीच में आदानौं तुभारा अगर राधा कर नाम जबान पर लिया तो मैं तुझे जिन्दा नहीं चोड़ूँ तुमीने आति मैara ब मेर इमे ओर! आति मै पामे ब मेर इमे! तो जडे बाइचे काचे लिहा बी। भी नपति धज कि ठाक बादा What? CO Olivia, ... तू, तू, यह कहा रह meal है, क्षोड़े नहीं. ।Chंदे नहीं, सुरता क्यों नहीं! यह सुरती नहीं, यह थी नहीं हमारे, कमहारे मेमान हमारे! अरे, काई का मेमान है Peng Mai Annem? मेमान नहीं भी लगये. इसने मुझे में हमला करवाया. जहां से मारने की कोशिन पखती है लुख तो सभी तू विखरम बाबू, का कह रहा है यह जूट बोल रहा है सरपंजी, खामा खाद हो ने पढ़ रहा है तो पूछिए इसको, क्या कर रहा था अधीरात को मेरी घर के बाहर स्टेशन जा रहा था, अपने बाबा, क्लेक्टर साब को लाने काड़ी आदी रात को आती है को इतरास, जूट बोल रहा है पर बिर जूट, तेरे पास क्या सबूत है कि हमला करने वाले इन्ही के आदमी थे सरपंजी, मैंने खुद इसकी गुंटी को पकड़ा था और उसने सी कुटे की तरफ इशारा किया कहा है वो आदमी? कहा है वो? वो, वो आदमी तो भाग गया लेकिन सस्तो यही है अरे, बेटा सच कैसे मालू हो गया कर वो भाग गया तो तू चुपकर बाबुजी, काली का वक्त हो गया है आप इस तो इसन जाएए मैं आपसे माफी मांगता हूँ दिल में उके महल मत रखिये मैं आपका चाहिए ने, सरपंजी आपकी बात का कैसे बुरा मान सकता हूँ ऐसे भिगमंगों की बातों का कौन बुरा मानता है अबै पिर्जू क्या हो गया है तुझे तुझे पर हमला करने वाले कुछ और बदमाश होंगे विक्रम बाबु से इतना बड़ हंगामा बेवजा ये बेवजा नहीं है, सरपंजी इसके एक बजा है मैं और राधा ये दूफरे से प्यार करते है और ये विक्रम उसे जबरदस से शादी करना चाहता है अच्छा इस चैलेंज डैग इस चैलेंज उस हराम सादे ने मुझे चैलेंज किया है कि मेरी और राधा की शादी साथ जनमों तक नहीं होने तेगा वो मेरे रास्ते का काटा है डैग इस काटे को हम इसी जनम में निकाल देंगे विक्रम कलेक्टर इंदर जीत के पास दाओ पेज की बहुत कलेक्शन है नहीं डैग शाद राधा भी शादो छोड़ो विक्रम तुम बच्पन के खेलकुद को प्या समय रहे हो इतना बड़ा चौदरी दो टकेगा दमाट उटेगा क्या तुम देखना ये रिष्टा कलेक्टर के घर में ही रहेगा उस छोगरी की इतनी हिमत के अपने बाप के सामने जबान चला सके मैं कली केलासनाथ से बात करके तुम दोनों की मंगनी पकी करवा देता हूँ आखिर ये हवेली की कलेक्शन का सवाल है आपके लिए डैग ये हवेली जमीन चाहदात मेरे लिए अब कोई माने ने रखती मुझे ता सिर्फ राता चाहिए अब हलमे हरकी महत्पा सवाल ये नहीं कि मेरे पर हमले का विक्रम से कोई तालुक है या नहीं विज्टा तो मुझे इस बात पर आ रहा है कि उसने तुम्हे अपना कहा तुम्हे अपनाने की बात कहीं उसकी इतनी हिमत इतनी जुरत कि वो ये दवा करें कि तुमसे दो दिन के अंदर दर सवाई कर लेगा वो दिन कभी नहीं आएगा बिर्जू कलेक्टर और उसके बेटे के कहने से क्या होता है अपनी राधा पर भरोसर रखो मैंने तुमसे प्यार किया है तुमारे साथ घर बसाने की कसमे खाई हैं चाहे सौ कलेक्टर सौ रिष्टे लेकर आजाएं ये राधा हमेशा बिर्जू की रहेगी वो मर जाएगी पर कभी किसी और की नहीं होगी अच्छा हुआ इन्रजित के तुमाज आ गए है कल शुरात्र के दिन हमारे यहाँ बात बड़ा जश्न होगा खूब नाज गाना होता है धोल पाशे बचते हैं हमारे गाव में एक लड़का है बिर्जू क्या गाता है वाह समा बान देता है कल तुम भी सुन ले न अरे वही हम तो उसे देखी लेंगे लेकिन हमारे लिए खुशी का दिन वो होगा जब राधा और विक्रम की सगाई होगी क्या कह रहे हो हाँ चाद्री साहब हम आपका बहुत पहसान मानेंगे अगर आप राधा का रिष्टा हमारे विक्रम से कर दें इंद्रजीत मुझे भी तुम्हारा विक्रम बहुत पसंद है और मेरे खायल में राधा को भी उसका साथ अच्छा लगता है दोने सुबा घुमने जाते हैं तो शाम को ही वापस लोटते हैं अरे तो फिर क्यो ना इस साथ को पक्के बंदन में बांदिये जाए ठीक है हमारी पुरानी दोस्तिया भिष्टदारी में बदल जानी जाए क्यो नहीं दोस्त क्यो नहीं कल जब इस हवेली के सामने पूरा गाव इकठा होगा तब जश्ट के बाद राधा और विक्रम की सगाई का एलान भी कर देंगे माफ कीजिए चाह ठंडी हो गई है मैं दूसरी विजवाती हूँ अच्छा बाजे राधा राधा वेटी सुन तो आपी बात क्या है अचानक उठकर चली क्यो आई दादिमा मैं मानती हूँ कि शादी व्यां हर इंसान को करना पड़ता और निभाना वेपड़ता है लेकिन गावे जरूरी नहीं कि लड़की लड़की की शादी वही होनी चाहिए जहां दोरों का मेल हो शादी हो जाने पर मेल अपने आप हो जाता है ये बंधन नहीं ऐसा है बेटी कोई पत्थर की लखिर तो नहीं है दादिमा और अगर मेल ना हो पाए तो बंधन और भी कसकर गली में आटक जाता होगा ना ये तो कह क्या रही है किसके बाद कर रही है अपने और विक्रम के और किसकी अगर मेरी मर्जी ना हो मैं किसी को ना चाहू तो भी क्या मुझे सूली पर चरह दिया जाएगा ना ना बेटी ऐसी अप्शकुन की बात मत बोल तेरी मर्जी के बिना कुछ नहीं होगा आखिर तेरी जिंदगी का सवाल है अगर तेरा मन नहीं मानता तो विक्रम को पसंद नहीं करती तो तेरा ब्याँ वहाँ हर्गिस नहीं होगा सच दादी मा हाँ बेटी देखा, कर दीना कलेक्शन कल चौदरी साप की भुलन दवाद सारे गाउं के सामने तुमारी और रादा की सगाई का एलान करेगी बहुत आला डफली वाला डफली बजाता रह जाएगा और रादा डंके की चोट पे हमेशा के लिए तुमारी हो जाएगी अरे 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 देख इधर प्यारी प्यारी सुरत तेरी प्यारा तेरा प्यार प्यारी प्यारी सुरत तेरी प्यारा तेरा प्यार एक नजर जो मारी तोने तीर हुआ है पार तेरे भी में अब नहीं जीना प्यारी प्यारी सूरत तेरी प्यारा तेरा प्यार प्यारी प्यारी सूरत तेरी प्यारा तेरा प्यार बहके कदम मेरे बहके नजर्ण है जाल शाहे तेरे प्यार का बस रोक अपनी तीरे नजर्ण मैं होश खो बैधा संसार का फिरनी जैसी अखिया तेरी चंदा जैसे गार हाई प्यारी प्यारी सूरत तेरी प्यारा तेरा प्यार प्यारी प्यारी सूरत तेरी हाय मैं मर जावा गोडे पे एक दिन होगी सवा मैं आओंगा अपनी सजनी के द्वा बाजा बजेगा नाचेंगे या दोई उठा कर जलेंगे कहा किस दिन होगा सपना पूरा कौन महीना सा है प्यारी प्यारी सूरत तेरी प्यारा तेरा प्यार प्यारी प्यारी सूरत तेरी प्यारा तेरा प्यार हो, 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 हो हाइड आदा आ आ राइड, हाइड, हाइड आ आ आ आ आ कि अनगये beauty अज तो तुम्हें कमाल कर दिया है अन्य सुर के जादू में तुम हूं को इस हमें इस गाओं को इस धर्थी आसमा को सब बहुत बहुत शुक्रिया चौदरी साब शहर से आये हुए मेरे मेहमान मेरे खास मेहमान बहुत खुश हुए इस खुशी को मैं तुमसे बातना चाहता हूँ इसके बदल में मैं तुम्हें बहुत बड़ा तुफा देना चाहता हूँ तुम जो चाहो, मांग दो. जी मैं.. मैं आपसे.. आज तुम्हारा दिन है. यह और चодыरी का. आज, जो तुम चाहो दिल से मांग सकते हो. जी अधिकार जमान, आप मुझे देना ही चाहते हैं चòджरी सहब.. तो मैं आपसे आज कुछ नहीं कुछ जरूर मागूँगा मगर एक गीत कहना नहीं अपने दिल का अर्मान मागूँगा आपसे अगर आप सच मुझे पर इतना खुश हैं और मुझे कुछ भी देना चाहते हैं तो इस गरीब की छोली में आप अपनी बेटी का रिष्टर ढाल दिजिए तो कौडी के डौई है तेरी ये मजाल के मेरी होने वाली मंगेतर का हाथ मंगे जादरी साफ के दियेवे वचन को अपनी गंदी मांग के कीचर ने घोले मैं तेरी खाल उतार दूँगा मैं तुझे चांट से मारत हुआ अपनी पास्तर्ड राधा पाभू चांट दीजिए इसे राधा बिट्या के साथ अभी आपसे मंगनी नहीं हुई है इसलिए आप उसे अपनी मंगेतर नहीं कह सकते रही बिर्जो की बात चादरी साब ने सब के सामने खुशो को उसे वचन दिया है कि वो जो कुछ चाहेगा उसे मिलेगा उसने उसने मांग ली अपनी जिन्दगी अपना प्यार राधा बिट्या को मैं आपसे बिंती करता हूँ अपनी बात का मान रखने के लिए अपना वचन निभाईए वाह क्या नाजायस कलेक्शन हो रही है वचन और फरमपरा की शराफत और अच्छेपन में आके चौदरी साब ने कह दिया है कि कुछ मांग लो तो इसका मतलब यह नहीं कि उसकी गिरेबान पर हाथ डालके उसकी गर्दनी तुबुच लो इनाम का मतलब होता है रुपया पैसा सोना चांदी जमीन जायदाद इन में सो जो भी चाहे मांग लो तांसेन और यहां से चलते बनो मुझे रुपया पैसा सोना चांदी जमीन जायदाद कुछ नहीं चाहिए कलेक्शन साब मेरे प्यार, मेरे जंदेगी सिर्फ राधा है और मुझे राधा का हाथ ही चाहिए मेरे सबर का इतना ज्यादा इम्तिहा मतलो बिर्जू अपनी आवकात में रहो उन्ची उडान भरने के कोशिर मत करो मेरे बेटी का रिष्टा तुमसे कभी नहीं हो सकता कैलाश, ये सब तुम्हें वचन देने से पहले सोचना चाहिए था एक ठाकुर का वचन राजबूर की कमान से निकले हुए तीर के समान होता है जो वापस लोटकर नहीं आ सकता जो कह दिया, उसे पूरा कर दिखाना ही तुम्हारा करतावे है चौधरी साथ, माजी बिल्कुल ठीक फर्मा रही है आपको अपने वचन का पालन करना चाहिए, इसी में आपका बड़पन है देखिए, आप सब लोग लवजों से खिलवार करके मेरी कहीं ही बात का नाजाइस फाइदा उठाना चाहते है अपने दिल पर हाथ रख कर कहिए कि क्या बेटी इनाम में देने वारी चीज़ होती है को? बेटी घर की इद्जत होती है और फिर किसी भी बात कोई आजिकान नहीं है कि वो अपनी बेटी को किसी दाव पर लगा दे या किसी इनाम में देदे उसके अपनी जिन्दे के अपनी है उसका फैसला करना मेरे अकेले के हाथ में नहीं है बिल्कुल ठीक है आपने चौदरी साहब बिल्कुल ठीक तो इस फैसला आप अपनी बेटी के हाथ में ही छोड़ दीजिए देखिये, जरा पलट कर देखिये अपनी बेटी की आँखों में, वो बार बार आपसे सिर्फ यही कहेंगी, कि आपकी बेटी खुशी खुशी इस गरीब के छोली में गिरने को तयार है वा राधा, वा बच्पन की दोस्ती को इतना घिनाना रूप दिया जाएगा यह है मैं मालूम नहीं था तब इस भरी सभा में इन गाउवालों के सामने कहें दो हमें कि तुम क्या चाहती हो क्या हम बांदे तुम्हें इस गरीब बिर्जो के पल्लु से हमारी बिटिया का लाश से जुका हुआ सर उसके संसकारों का प्रती है इतने गाउवालों के सामने क्या बोलेगी वेचारी चौदरी बनकर नहीं एक बाप बनकर उसकी खामोशी को गौर से सुनिये हाँ के लाश, राधा की शादी बिर्जो के साथ कर दो और फिर अपनी राधा के भी तो यही मर्जी है राधा की शादी बिर्जो से कीजिए राधा की शादी बिर्जो से कीजिए चौदरी सहाथ, अपने वचन पूरा कीजिए अपना वचन पूरा कीजिए राधा की शादी बिर्जो से कर दीजिए ठीक है अगर आप लोग मुझे मजबूर करते हैं, तो मैं हाँ कह देता हूँ पर मेरी भी एक शर्थ है, कहिए जोद्री साहब, राधा को पाने के लिए मैं शर्थ का बड़े से बड़ा सबंदर भी पार कर सकता हूँ तो सुनो बिर्जो, राधा मेरे इकलौती बेटी है, इसकी माद की माद के बाद मैंने इसे बहुत प्यार से पाला है, चंदन के पालने में इसे लोडी आंडे दे कर मैंने इसे बड़ा किया है, जिस दिन इस घर के चौकत छोड़ कर वो विदा लेगी, क्या मैं इस लाडली क आप अपने होने वाले दामाज से ये पूछ सकता हूँ, कि मेरे लाडली बेटी को इस हवेले से ले जाकर वो कौन से महल में रखेगा। दो प्यार करने वालों के बीच आप दौलत की दीवार खड़ी कर रहे हैं। आप भूभी जानते हैं कि ये बिचारा रुपए पैसे के मामले में ता जिंदगी आपकी बराबरी नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ तुम सरपंच। मैं इसे अपना मुखाबला करने के लिए नहीं कह रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि वो तो ज्याती होगी। लेकिन मेरी एक छोटी सी शर्थ है। पर जो मैं तुम्हें एक साल का वक्त देता हूँ। मेरे पास हजार एकर जमीन है। साल भर के अंदर तुम पास शेकर तो हासिल कर सकते हो। लाखो रुपया है मेरे पास। तुम एक साल के अंदर पच्चीस हजार तो कमा सकते हो। हजारों दोला सोना है मेरे पास। तुम एक साल में पच्चीस तोले तो जमा करी सकते हो। बोला। शर्ट की ये छोटी सुनिदी पार कर सकते हो। आपकी रख्षी हुई ये शर्ट मुझे मन्जूर है चौदरी सहाब। सुनो गाउवालो, अच्छी तरह से सुनो। अच्छी ठीक एक साल बाद, इसी शिवरात्र के दिन, मेरी बेटी के आतों में मेहंदी रचेगी, यही शादी का मंदक सजेगा। अगर बिर्जू एक साल के अंदर, मेरी शर्टों के मुताबिक, यह सारी चीज़े हासिल करके यहाँ लौट आया, तो सहरा उसके सर होगा, वरना मेरी बेटी की दोली विक्रद्र कर जाएग। बोलो, है मंजूर। हाँ, हाँ, मंजूर है। पिर्चुरू। पिर्चुरू। इंदरी जीत, मैं तुमसे बहुत शिखमिंदा हूँ, जो वादे किये थे, पूरे नहीं कर सका। क्या-क्या सपने देखे थे, सब अधूरे रहे गे। कोई बात निका राशनात, सपने ही तो है, आज यो दूरे रहे तो कल पूरे हो जाएगे। चलता हूँ। अच्छा, बेटा, आओ। अच्छा माजी, अच्छा। नमस्ते भाई साब। नमस्ते भावजी। कहीं कहीं छोड़ेगी मुझे वो आपके लाजली पोती। पूरे गाह में बेजजद करवा के उसका दिल नहीं भरा जो महमानों के जाने के वक्त गायव है। कुछ खबर है कहा है वो। बिर्जू को छोड़ने गई होगी। बिर्जू। यह शर्प तुमने मानी है क्यों विर्जू। क्यों मानी। यह सब उन लोगन की चाल ही जानते हो तुम। एक साल में तुम इतना पैसा, इतना सोना चंदि कहां से लाओगे। तुम यह सब नहीं कमा पाओगे। एक सार में तो मेरे प्यार की उमर में बिच जाएगी नहीं राधा, ऐसा मत कहो, हमारा प्यार सच्चा है और सच्चे प्यार की हमेशा जीत होती है लेकिन मैं तुम्हारे बिना नहीं जी पाऊंगी मुझे पैसे, जमे, जेवरात कुछ नहीं चाहिए सिर्फ तुम्हारा साथ चाहिए मुझे भी साथ ले चला, हम दोनों कहीं दूर चलते है नहीं राधा, मैं तुम्हें एक चोर की तरह भागा कर नहीं ले जाऊंगा पंचायत के सामने जो कसम खाई है शर्थ पूरी करने का जो बीड़ा उठाया है उसे पूरा करके ही लोटूँगा रो मत राधा, अपने प्यार पे भरुशा रख मैं शर्थ पूरी करके लोटूँगा मेरा अनकजार करना राधा, मेरी रहा देखना रहा देखूंगी पर तुम मेरी साह की कसम खाऊ तुम लोटूगे जरूर चाहे शर्थ पूरी हो या ना हो हाँ राधा, मैं लोटूँगा वक्त से पहले और शर्थ पूरी करके बिर्चो, मैं तुम्हें जाते हुए नहीं देख सकती पर आखें बन कर लो, तहर तुम चले जाना मैं कर तुम भाद Laut कर दो जादनी देख सकती कर दो आखें झाना कर वक्त सकत्ड कर अम कर दो कि पहले देख कर दो कर दो कर दो क्या कीमत है तेरे दिल की ये नगरी है धनवानों की सोने चांदी के बदले में बोली है लगती अर्मानों की लुट नहीं जाना ओ पर देसी दुनिया बैरी चोर बड़ी दुनिया बैरी चोर बड़ी जाने वाले भूल नचाना प्यार हमारा भूल नचाना लुट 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 युट बड़ी अलगा दॉआ है और चाल आ से आ रही है बिरजु को छोड़ने गई थी बाभू जी पिर जो को छोड़ने गई थी या अपनी लाज, अपनी शर्मोहया छोड़ने गई थी मेरा रुद्वा, मेरी शान, मेरी इज़त, मेरे खानदान की मान मर्यादा यह सब तुमारे पैरों की नीचे की जमिन नहीं है, जिसे रोनते हुई तुम इस हवेली की चौकर को लांग जाओ एक गरीब लड़का अपना घर बार छोड़कर, तरदर की ठोकरे खाने बाहर जा रहा हो सिर्फ इसलिए कि वह अपनी खाली गच्छी को सोने चान्दी से भरके दुनिया के सामने रख सके तो क्या किसी और का इतना भी फार्ज ने बनता कि वह उसकी खाली गच्छी में थोड़ी से हिम्मत और उम्मेद भर दे ताकि वो बे सहरा मुसाफिर उसके सारे साल पर जी सके बहुत लंबी चल रही है तुम्हारी जमान आजकल ये मुझे बिल्कुल मंदूर नहीं है कि मेरा अपना ही कुंग उससे बगाउत करे और आखिर उस भिकारी में है भी क्या कुछी दिनों में सब रास्ते बंद हो जाएंगे तब अकल ठिकाने आ जाएगी उसका बाप भी शेयर गया था दोवक की रोटी कमाने क्या विला उसे भोग की मौत ये भी उसी की तरह भोगा मरेगा उस दोटे के जोगरे की क्या हैसियत के इस शर्प का हिमाले पार कर सके उसके उमर बीच जाएगी लेकिन शर्प का इस साल नहीं बीतेगा अरे कुमार पल्टे सामने तो कमाली कर दिया तीनों शो हाउस पुलो गए और नमस्ते सिट जी अरे तुम तिर आगे सेच अब मुझे एक माकव को दर्वा दीज अपने शो में गाने का मैं आपको निराश नि करूँमा सेचhhh लो सुनो, यह हमारे शो में गाएगा अरे भाई इसका आखिर नाम क्या है? पता नहीं अरे जब नाम का पता नहीं तो आपको काम कैसे देंगे? यहाँ तो टिक्टे विक्ती है स्टार के नाम पे ओडियन्स को चाहिए स्टार, नाम मेरी कंपनी तुम्हारे गाने रिकाउट करेगी बड़े-बड़े कलाकार मर गए है क्या? जी, मैंने ऐसे कब कहा बड़े लोगों को अपना दैरा होता है मैं तो एक छोटा सा कलाकार हूँ देखो, हम छोटे-मोटे कलाकारों को मून नहीं लगाते वो जो गली चरहों पर नौटकी बजाते है न उनके लिए अपना तबला बजाओ गट आउट बेटा, तु बहुत अच्छा गा रहा है ने? तु अगर हमारी कंपनी में गाएगा न तो बड़ी तुम्हारे हाथ की लकियों बदल जाएगी सच मास्तर जी अपनी इनी हातों की लकियों को बदलने के लिए मैं पिछले छे महिने से भटक रहा हूं आने वाले छे मीनों में मुझे पचीस तोले सोना पचीस तोले चांदी और पचास हजार नकत कमाना है यह सब तो हो जागा ना मास्तर जी अरे छोटो यह तो डाल लोटी के साथ-साथ वरी पकोरा भी मांगता है ना इसको समझा जो भाई कला की ऐसी तो हिंट हमने आज तक नहीं देखी अरे पात्तर साल हमारी सेवा करेगा नी तो मेवा तो मिल ही जाएगा लेकिन यह सब तुमुझे 6 मेरे में जवा करना है 6 मेरे में इतना साल रुपिया इतना साल सो न, तु पर कला कींगा करते हो سाई जाओ टाका डालो छोडी कर लो हे भगवान मेरी बीरजु की रक्षा करना मेरे प्यार की खातर उसने इतनी बड़ी शर्प पूरी करने का बिड़ा उठा लिया है। उसे पूरी करने के लिए उन्हाजाने कहां कहां भटक रहा होगा। वो परदेश में बहुत अकेला है प्रभू। उस पर दया करना। हे पालनहार कोई ऐसा चमतकार कर दे ताकि मेरे ब्रजु के कदम अपने आप उसकी मंजिल तक पहुँच जाए। विमला पमला जलबे आओ, आशा वोशा तेरे मिलाओ, मंजू मंजू मुझे बचाओ, दुखडा मेरा सुनती जाओ। ऐसा कौन सा दुख है तुमको, जल्दी जल्दी कहते हखो। पहले पहलती कुडमाई, फिर मैं होगे डोलबी आई। जब से मैं ससरान में आई, संद सजना के बैटन पाई। इस दिल ने देखे थे जितने तूट गए वो मेरे सपने। सोचा था मेरा सचना होगा, हाथ में उसका पंगना होगा। जाल से जादा प्यार करेगा, फिर मेरी वो बहुत बरेगा। खुटके रह गए मेरी जवानी, सास ने फिर दिया है पानी। तो फिर अब बहुत सुन लिया, बहुत सह लिया, सब रिका मेरे बांद बह गया। अब तो मैं बड़ला लूँगी किस सुसरी को न चोड़ूँगी। सास मेरी है बड़ी लड़ा की बिना बात के टोके, रोजने एक आग लगावे उसमें मुझको छोके नी मूँगी। कुटनी कोई न रोके कुटनी कोई न रोके अगर कभी माठी पे उसकी चीकी जो चड़ जावे। कुटना हिसावे चीकी तो भी सुसरी मुझे बुलावे। कुटनी कोई न रोके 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 सास मेरी है बड़ी लड़ा की बिना बात के टोके रोज नहीं एक आगल कावे उसमें मुझ को छोके नी मैं ससकुतनी उटनी कोई ना रोके नी मैं ससकुतनी उटनी कोई ना रोके हलो? हलो, रूपा है? जी अभी बिलाती हूँ, रूपा, तुम्हारा फोल? हलो, हलो, रूपा, हाँ बहिया? तुम फॉरण चलियो, क्या? रमा भावी की तब्यात हुआ, भावी तो ठीक है ना? तुम चल्दी चलियो हाँ, बस मैं अभी निकली Mangal Singh, चन्मनबूर के जंगल बारे राक्ति से निकल चलो चल्दी पहुंचाएंगे जी, बहाब अच्छा क्या हुआ, किसे रोका तुगी को? हम हैं कौन हो तुम? हम है इस इलाके के मख्यूर ठक मैं कहती हूँ, हज जो सामने से तुम जानते नियों कि मैं कौन हूँ था कुर रंबीर सुन की छोटी बहन हाथ भी लगाया तो तुम्हारे साथ पुष्टों के हाथ पाउ काट दी जाएंगे हम हाथ आएंगे तब ना? हाँ हाँ चाथ हाँ बचा य Speer फुम्हाicus पुम्हाँ पुम्हाँ चाथ प्तो कर फुम्हाँ कर प्तो कर प्तो मैं आएंगे हाँ! हुग! प्युद और ख ड' रव हुग! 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 भॉजजजा, भॉजजा comigo! भॉजजजजा! कि इस झया! अग्वान का शुक्र है कि आप एन वक्ट पे पहुंच गया पर नाज पता नहीं क्या हो जाता आपको ऐसे खतरनात जंगल के रास्ते से नहीं गुजरना चाहिए था जल्दी पहुंचने के चक्र में खैर आपके दुनों अद्नी भी काफी जख्मी हो गए हैं मैं आपको अज भी हमेशा की तरह मेरा दिल धड़क रहा चाओदरी जी दो बार तो ऐसा हुआ कि बच्चे का मुझ देखना नसीब नहीं हुआ एक बार तो बच्चा गिर गया और दूसरी बार अगर आज भी ऐसा हुआ तो मैं समझूँगा मेरा बंच आगे चलने वाला नहीं है इश्वर ने चाहा तो इस बार लड़का होगा आपको भाया भावी भावी ठीक है ना हा लेकिन लेकिन तुम्हें क्या हुआ रूपा नहीं कुछ नहीं हम चंदनपुर के जंगल वारे रास्ते से आ रहे थे कि कुछ लोगों ने हम पर हमला कर दिया क्या तुम पर कुछ लोगों ने हमला किया इसमें घबराने की कोई बात नहीं भाया तुछ पर कोई हमला करे और तु कहें कि घबराने वाली बात नहीं है अरे चंदनपुर के जंगलों को आग लगा दूगा चला कर दूगा उन्हें जाने भी दो भाया इसके पहले कि कोई अन्हुनी हो जाती किसी ने एन वक्त पर आके हम में बचा लिया और घर तक भी छोड़ने आ गया कहा है वो कि यही पिते साथ मैं देख के आती हूं सुनिये आप का रहे गया है जी में वो जरा कोचवान की मरंपट्टी करवा रहा था मुझे आगे दीजे मुझे वापर जाना है अरे अरे ऐसे किसी जा सकता आप भाया अंदर बुला रहे है चलिए भाया आये ना भाया ये आओ अंदर आओ भाया सुना अपने साकुर साथ साकुर साथ मुबारक हूँ बेता हुआ है भाया रूपा मैं कितनी खुश हूँ अज बर्सों के बाद इस घर की मुराब पुरी होगी भाबी की गोद भर गई मैं चलिए अपने भतेजे को देख रहे नस ड्रमा ठीक तो है ना सब ठीक है मैं अधियाब को बलाती है ये ये एक अजीब इतिफाक है नौजवान कि तुमारे मुबारक कदम पड़ते ही मेरा सुना घरांगन बच्चे की किलकारियों से गुण जूठा तुमने मेरी जान से प्यारी बेहन की जान बचाई है तुम मेरे खुशकस्मती के फरिष्टे बनके आयो उस घर में हम तुमें सोने चांदी में तोल डई आज के बाद तुम हमारे मैमान हो ग्रांदीन ये जरकार इनके रहने का बंदवस्त किया जाए मेरे हाथ मेरी जोली मेरा नसीब सब कुछ खाली है ठाकुर साहब इस बतनसी बिर्जो की कहानी एक साल लंबी है उसमें सिर्फी तस महीने तो गुज़र चुके हैं अब तो सिर्फ दोही महीने बाकी रह गये हैं इन दो मेनों में मुझे 25 तोले सोना पांच एकर जमीन और 25,000 नकत कमाना है और अगर ना कमा पाया तो बस सिंदगी का अंति समझे ऐसी कैसी बाते कर रो बिर्जू तुम इस घर में खुशियों का इत नया सवेरा लेकर आया हो तुमारे कदम रखते ही मेरा सुना आंगन बच्चे की किलकारी उसे गून चुठा तुम जैसे फरिष्टे के लिए हमारी तिजोरी अपना मूझ खोल देंगी तुम्हें ठाकर रंबीर सिंग के वारिस की कसम रूपा के सलामती की कसम तुम्हें जितना सोना चांदी और रुपे चाहिए लेकर जाओ आज के आज नहीं ठाकर साथ नहीं मैं हच और करविंती करता हूं आपसे मैं यह सब कुछ ऐसे स्विकार नहीं कर सकता मुझे सब कुछ चाहिए जरूर मगर इनाम या बक्षीश की शकल में नहीं अपनी मेहनत की कभाई से मुझे इनाम नहीं काम चाहिए ठाकर साथ काम तो काम में तुम्हारी मदद कर देंगे मेरे भहिया तुम जिस कारोबार में जितना पैसा लगाना चाहों मेरे भहिया से ले सकते हो हाँ, बिलकुल कहो, कौल सा कारोबार करना चाहते हो मैं एक कलाकार हूँ और अपनी कला के बलबूते पर सब कुछ कमाना चाहता हूँ मैं गीत कहता हूँ बस अब मुझे एक ऐसा मौका दिलवा दीजे मेरे ले एक ऐसा रास्ता निकाल दीजे जिस पर चलकर मैं अपनी कला से आस्मान को चलू बहुत खूब तुम्हें इस घर से अच्छी शुरुवात और कहा मिल सकती है तुम यहीं से शुरू हो जाओ क्यों रुपा हाँ भाया, क्यों नहीं हम अपने वारिस के जनम का जशन मनाएंगे और उसमें एक से एक अमीर और रईस को बलाएंगे तुम अपनी संगीत के जादू से उनका दिल जीत लेना आस्मान, खुद बखुद तुम्हारे आगे जुक जाएगा जाद का टुकड़ वो तेरा है जमी पर रोशन हुए लाखों दिये किसमत का तार उतरा है यहीं पर मुस्कुराहत से तेरी यह बहारे खिल उठी जैसे आसमान से ये जमीन मिल गए ये जमीन मिल गए चांद से तूट कर चांद का टुकड़ उतरा है जमी पर मेटी से प्यारे से फलकी से खुंदले से दिल में ये तस्वीर थी देखा जो सपनों में आया वो अपनों में ये मेरी तक्दीर थी ये मेरी तक्दीर थी चांद से तूट कर चांद का टुकड़ा उतरा है जमी पर चंदन का छोटा सपलना तेरा हसना गिरना सभलना तेरा बचपन तेरा हो खुशियों भरा चांद से तूट कर चांद का टुकड़ा उतरा है जमी पर रोशन हुए लाखों दिये किसमत का टारा उतरा है यहीं पर शुक्रिया धन्यवाद वाद विर्जू बहुत खूब तुम्हारी आवाज में सच मुझ जादू है मेरे बेटे की शादी का मुहरत निकल चुका है विर्जू उस दिन के लिए तुम आज ही से बुख हो लो, शुरुवात हो गए बहुत बहुत शुक्रिया धको साहब भैनि वन्यवाद विर्जू बहुत खू़ाद कर दिन के लिए प्रफ़ खूझ लुख हो भैन्यवान मुझे खुशी है कि तुम्हे आज वो सब हासल हो रहा है जिसके तु मंगता रहा हूँ तुम सच मुझ एक परह इक अलाका रहा हूँ इसलिए तुम्हारी इशारत ये सब आपकी मेरबानियों का नतीजा है रूपा जी मैं तो कल तक दर-दर मारा मारा फिर रहा था आप नहीं मिलती, तो क्या ये सब मिल सकता था मुझे, आप सच मुछ मेरी सिंदगी में मेरी किसमत बन कर आई है तुम क्या कम किसमत लेके आयो हमारे बार, तुम्हारे कदम बढ़ते ही, पहिया भावी का सुना अंगन, बच्ची की खिलखिलाच से गुंज उठा जिन्दगी में ऐसी हर्याली पाने के बदले, भाएया से जो भी महरबानी की गई, वो कम है तुम्हें तो इतना मिलना चाहिए, इतना मिलना चाहिए, کہ तुम्हारे बामन में भी समाना सके नहीं रूपा जी नहीं, मुझे तो सिरफ उतना ही चाहिए जितने की तलाश है मुझे, उससे ज्यादा कि मुझे कोई चाहत नहीं, टॉलर तो जमीन तो एक लालच है, जिसे पाने की होड में लगा इंसान, अपना सुख, चैन और इमान तक खो देता है, इन सब को खोकर कहीं दिनों से देख रही हूँ राधा, तो ठीक से खाना नहीं खाती, खाएगी नहीं तो जिएगी कैसे पोक से मरना चाहती है, अपने आसों से मुझे हिलाना चाहती है, थाके मैं तरस खाकर अपनी शर्ट बदल दूँ, लेकिन यह नहीं होगा, कभी नहीं होगा, अगर यह जिद्ध्य है तो मैं भी इसका बाप हूँ, मैं भी नहीं बदलूँगा, रूपा जी, रूपा जी, तुम कट राते, आज का जलसा केसे रहा, अरे रूपा जी बस पूशे मत, आज तो कमाल ही हो गया, इतनी तालिया, इतनी तारीफ मिली के दिल खुश हो गया, बदो होना ही था, तुम दिल से गाते हो, इसलिए तु दिल को छू लेते हैं, चोड़िये रूपा जी, खायर, अरे रूपा जी, जैसी बाते कर रहे हैं, आप पर तो पूरा विश्वास है मुझे, आपकी यो ठाकुर साथ की महरवानिया, क्या कभी भला सकता हूँ मैं, अरे हाँ, इसी बात पर यारा है, दौलत राम जी शिकायद कर रहे थे कि ठाकुर साथ जलसे में पहुंचे नहीं अखिर हैं कहा वो? स्वागत सथकार की तयारी में लगे है, कोई आ रहा है फिर तो कोई खास ही मेमान होगे जो ठाकुर साथ खुद तयारी में लगे हुए हैं जी हाँ, खास मैमान आने वाले हैं, वो शेरगर के ठाकुर है न, उनके लड़के दीवान सिंग, निली निली आखों वाले, उनके साथ भाया भावी मेरा तिष्टा जोड़ना चाहते है, अरे ये तो बड़ी खुशी की बात है, खाप खुशी की बात है, ये ठाकुरों के भ पसंद भी करें या नहीं, अरे रे, क्या कह रही है आप, आपको और नापसंद, सवाल ही प्यादा नहीं होता, आरे वो आपको देखेगा न, तुरस देखता है रह जाएगा, क्या कमी है आप में, गोनो ससकार ऐसे, जैसे कि कोई देवी, स्वभाव से रागी नी, और रू पाजी, आपकी सुंदर्था ब्यान करने में तो शब्दी फिके पड़ जाते हैं तुछ देखते की उंगी, तेरा प्यार जिन्दगी है तुछ देखते की उंगी, तेरा प्यार जिन्दगी है तुछ देखते की उंगी, तेरा जिन्दगी है तुछ देखते की उंगी, तेरा जिन्दगी है आपो में तु ही तु ही तु है, तु दिल के यार जिन्दगी है शित्वाने रब से छूटी सी उंगी है तुछ देखते की उंगी, तेरा प्यार जिन्दगी है तुछ देखते की उंगी, तेरा जिन्दगी है मेरी अजमाना की हर रात चालनी है तेरी जो साथकी है, तेरा जिन्दगी है मेरी अजमाना की हर रात चालनी है तेरे दम से मुहाबत तु मेरी खुशी है तुछ देखते की उंगी, तेरा प्यार जिन्दगी है शिक्रवाद अपसी छोटी सी उम्रती है तुछ देख कीजियोंगी तेरा प्यार जिल्दगी है दिल पे तेरा करम्द तुछी मेरा सनम्द तेरी लिए तू मेरी ये तुछ देख करम्द तुछी मेरा सनम्द तेरी लिए तू मेरी ये तू उम्रती है अब इसास कर रहा है प्यार बंदगी है तुछ देख कीजियोंगी तेरा प्यार जिल्दगी है शित्वान रब से छोटी सी उम्रती है तुछ देख कीजियोंगी तेरा प्यार जिल्दगी है शित्वान रब से छोटी सी उम्रती है तुछ देख कीजियोंगी मेरा प्यार जिल्दगी है राधा, राधा क्या हुआ बिटी? कोई सपनों देखा क्या? बगवान करे यह सपना ही होता दिवाँ मैंने देखा कि कोई मेरी बिर्जु को मुझ से छीन कर दूर लेकर जा रहा है तेरे तेरे वो मेरी आँखों से ओजल हो गया और फिर चारो और अंधेरा ही अंधेरा चागया फिकर मत कर बेटी तेरे प्यार की रोक्ष्टी से अंधेरा दूर हो जाएगा बिर्जु को तुझ से कोई नहीं छीन सकता अपने प्यार को भरोसा रख वो एक दिन जरूर आएगा अरे माई बाप अब छोड़िये ना उस बैजु बावरा की बातों को अब तो शादी वादी की तैयारियां शुरू कीजिए अरे हाँ अब तो सिर्फ दो महीने रह गए हैं और फिर इस बार मैंने गाओं में राधा रानी को देखा है उसकी आखों के सूखे हुए आंसू अरे हुजूर उस बिर्चु की नाकामी की कहानी साफ साफ कह रहे है मैं तो यह कहता हूँ कि आप शादी का माहल पैदा की दिये और नकालिये चागून वादून निकालिये त्यांकू चागून केलाशनात इंद्रजीत इस सब क्या है शगून है केलाशनात अरे वह शादी में दो महिने रह गए हैं हमें अपने अर्मान भी तो पूरे करने हैं तुम जाओ तो इसे दोस्त की बेंच समझ के सुईकार कर लो पर हम लाए इसे सगाई का शगून समझ के इंद्रजीत मैं तो इसे एक दोस्त की बेंच समझ कर सुईकार कर सकता हूँ और सगाई का शगून समझ कर भी तक मुझे डर है कि मेरे बेटी और शायद मेरी माँ भी इसे किसी हालत में सुईकार नहीं करेंगे बेटी को समझाना शुरू कर दो केलाशनात बख बहुत कम है उसे बिर्जु को भूलकर एक न एक दिन मेरे बेटे से बयार रचाना ही है वो दिन जब आएगा तब देखा जाएगा यह नुमाई शर्ट की हार जितके बाद होगी उठाए यह शगून की जोड़े और चले जाएए यहां से राणा उस दो ठके के छोकरे के लिए कलेक्टर के घर से आयुए रिष्टे को ठोकर मार रही है मेरे सबर का साधा इमतहान नमतलो तुम जाती हो यह मुझे मैं पहते हुए दर्या का रुख मोड़ देता हूँ वो दर्या बरसाती नालों से बने होंगे विक्रम बाबू यहां तो प्यार की वो गंगा बैती है जिसका रुख पलतना सिर्फ शंकर भगवान के हाथ में है किसी इंसान के नहीं यह नदी जाकर अपने सागर से ही मिलेगी बंद करो यह बगवास जिसके साथ घर बसाना है जिसका सिंदूर अपनी मांग में रचाना है उसके साथ यह शबतते हूँ तुमें शाम आनी चाहिए शर्म तो इ innocent हादी चाहिए यह शगुन लाते हूए यह लगते क्या हैं मेरे इरा घर मेरा संसार बिर्जु है और इस मांग में सिंदूर भी सिर्फ वही भरेगा वो धरदर का फकीर सिंदूर की लखीर खीचने के काबिल नहीं है दो मैंने पहले तक भी फटे हाल था दो मैंने के बाद भी विकारी बन के सावेली के सामने ख़णा होगा देखो रादा, बात को ज़्यादा बढ़ा हो मत हम सब की भलाई इसी में है कि तुम इस शगुन को सुईकार कर लो सुईकार कर लो, इसमें मेरे प्यार का तार तार सजा हुआ है मैं इस शगुन का तार तार दोश डालूँगी यह सब शगार आप लोगे मिजे, आप लगा दोशे, इस शगुन नहीं है अपनावी ना को अपनावी नहीं होई है जोड़ेगे? मैं जपर्दपने महीं होने दूँगी दूर हो ज़ा यहां से, मिकल ज़ा हो ज़ा हो ज़ाए बहुत हो गया केलाश्टात, बहुत हो गया, मैं मानता हूँ कि हम लोग भक्त से पहले शगून ने कर आए, इसका मतलब यह नहीं कि तुमारी बेटी इस तरह से बेज़ी करें, तुम कम से कम दोस्त होने के नाते तो यह शगून रखी सकते थे, देखो मैं बहुत शर्मिंदा यह वक्त आने पर सब ठीक हो जाएगा, ड़ी, don't get excited, चलो एक्रम, कलेक्टर हूँ मैं, ओक्रम करूश्मिया, बेटी, होश्मिया, संभाल अपने आपको, अपने गुस्टी को काबू में रख, कैसे काबू रख को दा दिमा, शगाई का शगून लेकर आए, इसे विक्रम हो पाप, मेरे घर में, मेरे साबने मेरे बिश्चो को उनने तरफ का भीकारी और वकीर का, अए विकारी तो वो है, जो मेरे विष्टे की भीक मन में आ रहे थे, बाजी, आपके लाज प्यारों ने इस लडगी को सर पर चला रखा है, बोजो इससे, घर में आये होए मेहमारों अगर आख बाप के सामने कभी प्यार महबत की बाप की तो चांट से माल डालूंगा मारिये मुझे, मार डालिये अगर आपको लगता है कि आपकी बेटी जी रही है बाप होकर भी आप नहीं जानते कि आपकी बेटी किस आग में जल रही है एक एक पल, एक एक सास उकरती जा रही है मेरी दो महिने बाद अगर बिर्चु नहीं आया तो इस सुली पर मुझे चड़ना ही है बगवार के लिए उससे पहले मत चड़ाइए बाबुजी, मत चड़ाइए उससे पहले राधा देखा, रुला दिया ना बैचारी को, बाबी से ये सब कहने कि क्या जरूर थी वक्त अपने आप फैसला करेगा आने दो वक्त को किसे देख रही है रुपा किसी को भी दोनी भाबी, वो बेला है न, उसको चमेली की फूल लाने भेज़े था देखे न, अभी तक नहीं लादी, मुझे मंदिर जाने में देरी हो रही है अच्छा एक बात तो बताओ, तु मंदिर जाती है, कुछ मांगती भी है भगवान से हाँ भाबी, मांगती तो हो, मेरी भाईया भाबी के जोड़ी हमेशा सलामत रहे और अपने लिए कुछ नहीं मांगती मुझे किस चीज की घमी है, आप लोग ने तो सब कुछ लिया है मुझे अरे हाँ, वो बिर्जु कहीं दिखाएनी ते रहा अब वोई तो यही से गुजर रहा था भाबी, वो गुपाल राय है न, उनके या घ्रिव प्रवेश का बहुत बड़ा चलसा है तो बहाँ गाने गया है उसके संगीत में ऐसा जादू है के दुसरों का दिल जीत ले, ऐसे गुन, ऐसे संस्कार है उसके के बस पूछो मत, वो जो तो बहुत अच्छा लगता है विर्जु वो इस घर के लिए कितना भाग्यवान है, कि उसके इस घर में आती है खुश्यों की बाढ़ा गई, मैं तो उसे जाने ही नहीं दूंगी हाँ भावे, उसे जाने ही मत देना नहीं न? बिल्कुल नहीं तू समझ गई है न, मैं क्या कह रही हूँ अरे धीपा, तू यहाँ? पिछले मैंने मेरी इसी गाउं में शादी हो गई थी अच्छा, दादा कैसी है? बल्के बिच्छाय बैठी है तुम्हारी राह में, कि कब तुम जीत कर सेरबान कर लटोगे पल-पल लड़ती है वो, दुनिया वालों से, घर वालों से, उम्मीद से नाउमीद पेचारी कितने मौसम गुजर गए, लेकिन उसकी नजर उसी रह पर टिके हुई है, जिस रह से तुम लोट कर आने वाले हो तुम अगर काँ जा रही हो, तो राधा से कहना कि मैं सारा पैसा कमाकर बख से पहले ही लोटाँगा जितनी वो थड़ रही हम उससे मिलने के लिए, उससे कहीं जादा तो मैं बेचान हूँ, उसकी एक जलक के लिए उससे कहना कि पगली, अब अपनी आँखों में आंसो नहीं, सपनों के तिये जला ले मैं कहूं, तो वो मेरा यकीन कभी नहीं करेगी ऐसी तसली मैं उससे कई बार दे चुके हूँ, तुम ऐसे करो, अपने हाथ से उसके नाम एक चिछी लिख दो, मैं उससे पहुँचा दूँगी क्या? हाँ, उसने देन सारा पैसा कमा लिया है, और कह रहा था, साल पूरा होने से एक दिन पहले लोट आएगा हैच, छूट भोल रही है तु, मेरा दिन रखने के लिए छूटी तसली दे रही है मैं जानती थी, तुम मेरी बात पर यकीन नहीं करेगी, इसलिए मैं उसकी हाथ के लिए की चिछी लाई हूँ चिछी? ये देख, उसकी चिछी तेरे नाम मेरी प्यारी राथा अभी तक तुम्हें संदेश नहीं भेज सका था, वज़ा यही थी कि किसमत की लकीरों को बदल डालने की कश्मकशने फुर्सत ही नहीं दी अब मेरे पास वो सब कुछ है जिसकी बदालत मैं तुम्हें अबना सकता हूँ वक्त पीतने से पहले ही लोट रहा हूं राथा मेरा इन्कशार करना अब बाजी मेरे हाथ है मैं जीत का सहरा बांधे तुम्हारे गार आओंगा और तुम्हें डॉली में बिठा कर ले जाओंगा मेरा इंतजार करना हो तुम्हारा और सिर्फ तुम्हारा राधा हम जीत गए राधा हम जीत गए मैं आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ दिर धिरे आजा, अल अले आजा, कर कर बदिरा जिम चिम कर जा, दन भर जा, कर कर बदिरा खर आया मेरा पर देशी त्या से ज़िए मेरे अरं तर जी दिर धिरे आजा, अल अले आजा, कर कर बदिरा जिम चिम कर जा, दन भर जा, कर कर बदिरा अले आजा, कर क जा, आजा आजा ऑुझे देशी तॉटले आजा, कर क जा मेरे आजा सापत जड़की एक बहा दरपन देखू सावा छल्क पियापी आए तो शर्मा जाए हार सिगा सापत जड़की एक बहा दरपन देखू सावा छल्क पियापी आए तो शर्मा जाए हार सिगा इस घर उस घर इस गली उस गली करता है जब तो मेर महभूब की घर आया मेरा पर देशी प्यास जबी मेरे अर तरची धीर धीरे आजा हर हल आजा कर पर बदरा दिशम पर जा दन भर जा कर पर बदरा कर दो सेज सचाई पूलों की घरे ने सब जान लिया आग लगी जो बिरहों में सजना ने पहचान लिया सेज सचाई पूलों की घरे ने सब जान लिया आग लगी जो जिरहां में सजना ने पहचान लिया इस घर उस घर इस गल उस गल करता है अब तो मेरी महभूत की घर आया मेरा करने थी प्योस जगी ये मेरे अर टरची जो जिरहां मेरा करने थी प्योस जनी पी जो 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 अधरे ज़राँ अरे भई तुम तु दो ही मैने में कहां से कहां पहुँच गए दरहसल उस दिन मैं जरा जल्दी में था तुम्हारी आवाज को ठीक से पहचान नहीं सका सुनो हमारी कंपनी के लिए गा दो मैं तुम्हें पचास हजार रुपए एडवांस लेता हूँ अब ले भी लो ना प्लीज आज पर खुश नजर आ रहे हो ओ आप खुशी की तो बात ही है रुपजी जितना रुपए और सोना चांदी मुझे चाहिए था आज वो सब मैंने कमा लिया सुचता हूँ कि कल अपने गाउन लोट जाओ कल तो तुम नहीं जा सकते क्यों कल कुछ खास बात है क्या ज्यादा खास बात तो है नहीं बसे छोटी सी ख़बर है कल कल भाया मेरी सगाईते करना चाहते हैं आप की सगाई होने वाली है और आप इसे छोटी सी बात कहती है अरे ये तो बहुत बड़ी खुश खबरी है चलिए अब ये भी बता दीजिए कि वो भागेवान है कौन जिसकी जोली में आप जैसा मोती करने वाला है लो इतना बड़ा राज और इतना असा नहीं से बता दे पूछने की कोशिश कीजिए पूछते हैं पूछते हैं हाँ शेर गड़के ठाकूर का लरका दिवान सिंग अरे वही जो मंगलवार की शाम को देखने आया था अरे वही क्या खुबसूरत से नीली नीली जील जैसे आखें थी उसकी जील जैसे नीली नीली आखों में मुझे डूबना थोड़ी ना था रिजेक्ट फिर तो रतनपूर के ठाकूर होंगे क्या लंबे चोड़े और ये घनी-घनी मुचे थी उनकी मुच और पूछ वाले मुझे पिलकुल अच्छी नहीं लगते रिजेक्ट फिर कौन होसकता है हाँ तीवान राय का एक लौता बेटा रूप सिंग रूपा रूप सिंग वाह कै जोड़ी है इसके आगे तो और किसी रिष्टे का होना सवाल ही पैदा नहीं होता ची नहीं प्रिजेक्ट नाम रूप सिंग था इसलिए कमाल करती है आभी रूपा जी अरे तीन ही तो थे जो आये थे चौथा तो कोई था ही नहीं चौथा है और चौथा ही है जानते हो काउन पसंद्दूर का बिर्चू आप तो अच्छे खासे मज़ाग के मुन में लगती है ससस बताईयो न कौन है वो वो तुम ही हो बिर्चू सुहाग और जुन्दूर के बारे में मैं कभी मज़ाग नहीं करती लेकिन रूपा जी यह सब तो कहां से शुरुवात हुई मुझे भी नहीं मालूम तिन बदिन मेरा दिल मजबूर होने लगा तुम्हारे बारे में सोचने लगी मैं रहा देखने लगी तुम्हारी फिर फिर एक दिन अपने बारे में पूछा तुम्हारा बुला हुआ हर लफ्स अब तक मेरे कानों में गूंज रहा है रूप ऐसा कि स्वर के अपसरा भी पानी भरे तुन संसकार ऐसे जैसे कि कोई देवी भागेशाली होगा वो जिसकी जोली में तुम जैसा मोती गिरेगा लेकिन मैं कहती हूँ भागेशाली मैं हूँ जिसको तुम जैसा सीधा और सचा इंसान मिला यह सब आप क्या कह रहे हैं रूपाजी यह नहीं हो सकता मेरी सगाई और भाप के सब्सक्राइब यह रिष्टा नामुम्किन है रूपाजी ऐसा हर्गिस नहीं हो सकता मामुम्किन पर क्यों मैं आपका दिल तो नहीं दुखाना चाहता रूपाजी मगर सच्चाई यह है कि मेरा प्यार किसी और की अमानत है मैं अपने ही गाउं के एक लड़की इराधा से प्यार करता हूँ आपको नहीं मालुम शर्थ की एक दिवार में हम दोनों को एक साल के लिए जुदा कर दिया था ये रुपया, ये सोना, ये चानी कमाकर आज मैंने वो शर्थ की दिवार गिरा दिये मुझे उसके पास वापस लगना है रूपाजी मेरा सब कुछ वहाँ है मेरा प्यार, मेरा संसार, मेरी जंदगी सब कुछ वहाँ है और यहां, यहां कुछ भी नहीं है तुम्हारा, तुम्हारा प्यार, सुंदगी, खर्जनसार, सब कुछ बहा है, यहां कुछ भी नहीं है हमने तो यूही तुम्हें अपने मन का धाकुर मान लिया, यूही तुम्हें अपने सपनों का सहरा पहना दिया क्यों हमारी हर साथ हर पल तुम्हारा नाम बुकारती रही आज ये सुनने के लिए ख्या कुछ भी नहीं है हम कुछ भी नहीं है तुमारे तहर उपजी नहीं ऐसा मत कहिए आप तो बहुत कुछ है मेरे लिए आज मैं जो कुछ भी हूँ सब आप लोगों की वज़ा सही तो हूँ कितनी शद्धा है मेरे बंद में आपके लिए ये आप क्या जाने आप तो एक मंदिर हैं एक देवी समान है जिस पर सारी उमर में आपने पूजा के फूल अपन कर सकता हूँ नहीं चाहिए मुझे तुमारे पूजा के फूल तुमारे पूजा के फूल नहीं चाहिए मुझे तुमारे पूजा के फूल नहीं चाहिए मुझे तुमारे पूजा के फूल नहीं चाहिए मुझे तुमारे पूजा के फूल नहीं नहीं चाहिए मुझे तुमारे अराधना रूपा, रूपा जी ठाको साथ, रूपा जी को शायद कुछ गलत फहमी हो गई है मैं इनकी दिलो जान से इज़त करता हूँ सगाई और शादी की बात तो मैं सपने में भी नी सोच सकता पिरचू, इससे पहले कि मेरे हाथ से कोई अनोह नी हो जाए तुम्हे समझाना मेरा फर्ज है, चिराग लेकर भी ढूड़ो तो रूपा जैसी लड़की तुम्हे साथ जन्मों में भी नहीं मिलेगी यह तुम्हारा नसीब है कि उसने तुम्हें चाहा और अगर उसने चाहा कि उसकी शादी तुमसे होगी तो यह शादी होकर रहेगी चाहें जमीर हिल जाए या हस्मान तूट पड़े कौन इंकार करता है ठाकर साहब की रूपा लाखों में एक नहीं है रूपा जैसी लड़की मुझे साथ जन्म में नहीं मिल सकती ये बात मैं भी जानता हूँ लेकिन मैं किसी और को प्यार करता हूँ और उसके लिए मुझे आज ही कहूं जाना होगा मैं आपसे हाद चोड़ कर विंती करता हूँ ठाकर साहब की मुझे इजासत दीजे तू जानता है कौन है रूपा मेरी नाजोपली बेहन है जिसे आज तक मैंने गरम हवा का जोगा नहीं लगने दिया और तू समझता है कि तूसका दिल दोरके जा सकता है नहीं बिर्जू नहीं तू यहां से नहीं जा सकता नहीं ठाकर साहब मुझे हर हाल में जाना होगा तू यहां से करम बढ़ा कर तो देख उड़ा दूगा तुझे आप बेशक मेरे तुकड़े तुकड़े कर दिजी लेकिन मैं अपना फैसला नहीं बिल सकता मैं आपसे तुबारा विंदी करता हूं ठाकर साहब कि मेरा सामान मुझे लगा दिजी और मुझे जाने दिजी पक्वास बंद करो मैं तुम्हें यहां से जिन्दा नहीं जाने दूँगा यहां क्या कर रहे हैं आप दिजी को मार दो के क्या इसने रूपा से शादी करने से इंकार किया है हमारी इज़त को मिट्री में मिला दिया है आज मैंसे जिन्दा नहीं छोओंगा चोड़ दो मुझे कि पिते जाने दिजी मिपूजे मैं दो मुझे मैं में दो मैं दो प्रेस कमेने से हिसान चुकाया नहीं रहूँगा ठोड़ दो मुझे! संबाल लिए अपको, हजबान के लिए शान तो चाहिए, मुझे जाकर रुपा को भी संबालना है, मैं जाने उस पर क्या पेतरी होगी? मुझे जाने जाने टो! toute ॉपी पने जाने शाने! में तो खऴ आरपिए, मैं भुछा चाह मुझे, मुझे रुपा चेजे बात कर तेया जाने तो भीष्णीrifत आ अद़क Spirit कौने, मैं ऊद्वका müsste आप मुझे रुपाची लेपा कर ती आप रुपा रुपा मैं जानते हूं ॶ्मार के पर इंदो Campaign आपने आपको संबहलो, रुपा, आपने आपको संबहलो रुपाची, रुपाची कहा है आप, मुझे आप से जरूरी बात कर रही है बाहराए रुपाची, रुपाची हाई राम यह क्या हो गया यह फिर से के लोट आया मैं जाती हूं रुपा तेरे भाईया को रोकती हूं फिर आया बदजाथ रखता हाज इसकी मौत इसे बार बार मेरे चुंगल में खीज के ला रही है मैं इसे उना दूँगा भून डानूगा रुपा चाहता हूं रुपा जी अरे अब कौन समूर लेकर बात करेगा रुपा से बात मुझ से कर तेरी बात का जवाब मैं देता हूं छोड़ो मुझे उसे रूपा से बात करने दीजिए, हो सकता है, उनके कहने सुनने में कुछ बाखी रह गया हो, और ये भी हो सकता है, रूपा के आंसु उने, उसके सारे मजबिरियों के बान थोड़ दिये हो, उनने मिलने दीजिए बोलिये, अब और क्या कहना है? मैं जानता हूँ कि आपके दिल को बहुत गहरी ठेस पहुचिए, मगर एक बार, सिर्फ एक बार मुझे ये तो बताईए कि मेरा कुसूर क्या है, आखिर दोश क्या है मेरा, मैं जाने कब और कैसे ये गलत फहमी आपके दिल में बैठ गई है कि मैं आप से, रूपा जी, मैंने कब आपको ऐसी नजर से देखा, मैंने कब आपसे इस तरह की बाते की, मैंने कब आपसे कहा कि मैं आपसे प्यार करता हूँ रूपा जी, मेरी राधा का दर्द, उसकी घुटन, उसकी पीड़ा, सिर्फ आप ही समझ सकती है क्योंकि आप भी एक औरत है, वो मैं लोटने का अंतजार कर रही होगी, कल सूरज जूपने तक मुझे हर हाल में वहाँ पहुचना है, अब तक तो अब तक तो इस बैचारी क पानी साथे रुप गई होगी, उसकी आखों का पानी सूग्या होगा, उसकी नहीं बुजर गई होगी कपीरे, तु फिर भई रामायन सुनाने आगया, तु फिर मेरी डेली, इस पर कादम रखावजी, कपीर आप तो मेरी बाचार, तु आप तो मेरी बाचार, मैं जिन्दारी छोड़ूगा तुछे, नहीं भईया, इसे मत मारी है, नहीं रूपा, इसने तुमारे अर्मानों क कोई दोश नहीं, सारा दोश तो मेरा ही है, दोश तो मेरी इस समझ का है, जिसने इस रिष्टे की भाषा न समझी, दोश तो मेरी इस कलपना का है, जिसने गलत क्यामी के शीश महल खड़े कर दिये, दोश तो मेरी नींदों का है, जिसने जुटे सपने बुने, दोश तो मे इस नजर का है, जिसने ऐसी इंसान को चुना, जो पहले से ही किसी और का था किसी और का था वो शादी का जोरा, जो मैं पहनना जाती थी किसी और की नाम का था वो सिंदूर, जिसे मैं अप्मी माँ में भरना जाती थी इसमें बिर्चु का कोई दोश नहीं भाया इसने तो कभी ये नहीं कहा था कि मुझसे प्यार करता है ये तो सच्छाई से भी सच्छा इंसान है भगवान इसे लंबी उमर दे और लंबी उमर दे उसमे सीव बाली को जिसे बिर्चु जैसा मोती मिला अब काफी रात हो गई है विर्चु जंगल का रास्ता है मैं नहीं जाते कि तुम्हारी कमाई जंगल में लुट जाए कल सुभे सुरज की पहली किरन के साथ तुम रकसत हो जाना कल का सुरज कहीं आपकी जिन्दगी में अंधेरा ना कर दे विक्रम बाबू राधा के बुझे हुए चेहरे की मुस्कराहट ये साफ कह रही है के उस कंगाल बिर्चु ने पैसा कमा लिया होगा और कल अगर वो लौट आया तो ये ना हो रामकसम के राधा की दोली आपके यहां आने के बदले उसके यहां चली जाए मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगा एक साल पुरे एक साल इंतजार किया है मैंने तीन बेस्जतियों कितनी सिलतें परताश की हैं इसलिए के दोली उस बिकारी के घर चली जाए राना, कुछ भी करो, मार दो, खतम कर दो, काट दो उसे, लेकिन कोई भी चक्र भी चलाओ, वो कल सुबह या नहीं पहुशता चाहिए यह लो गर्जू, अपनी खुशियों की सारी पुंजी, हम तुम्हे अपनी सारी दुआउं के साथ विदा करते हैं तुम्हारी राधा और तुम्हारी बीच की सारी दूरिया आज खतम हो जाएं, रास्ते की धूल फूल बन जाएं, वक्त तुम्हे अपने मंजल पर इतनी जल्दी पहुचा दे, कि अपनी जुदाय की सारी घडिया तुम भूल जाओ, जहो बर्जू, शनाया तुम्हे बुला आप लोगों ने हमेशा मुझ पर अपनी महर्बानी की और उसके बदले में मैंने आपको सिर्फ आसू दिये जो गुजर गया, उसे भूल जाओ, बर्जू, हाँ, अगर जाते जाते बदले में, मुझे कुछ देना ही चाते हो, तो एक छोटी सी सौकात देते जाओ जी अपने सारे आसू यहां छोटाओ बर्जू, तुम अपना घर, अपना संसार बसाने जा रहे हो, यहांसे पलटते वक्त, तुम्हारे जरे पे सिर्फ मुस्कुराहाट होनी चाहिए जाओ, तुम्हें तुम्हारी नई जिंदकी मुभारत हो करदान इण fen Xu चाहिए जाओं धुम्हें पार करदा यहां इक सुक का एक जुक का मौसं पति छड़ कभी वहा खेल विराता देखा खेली खेली रंग हरा समझ न पाया इंसा कोई कभी भी उसका पा खुशियों भर का जोली में पर आसु देता सा इक सुक का एक दुख का मौसं आफेलियों देखा और देखेली था अफेली जितले रंग हरा छोलो खेली जाया आफेली पर आसुमता कंदल दूख सबनाएं के सरोना जोट गया तो क्या अब रोना मीटी पार खिरोना लिखा है जो होना है वो सब में समझ के हो खेल विबाता देखा खेले खेले रंद हरा एक सुक का एक सुक का मौसंदी करी लोजस पेल याता मैं सब और खेले खेले स्ब्सक्राइं के लोज रेंग र्राट व्लिवाबन लोजस रवाशन वाल तुमने बच्छे से प्यारे किया है कि कब तुमने का था मेरी नगल को बहुता था जो पजिराख सजा रहा आंसु मेरे बेही निखले तो कजरा पेहे गयासा खेल विठाता बैठा खेले खेले रंग मरा खेले रंग मराण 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 खेले रंग मरा हिंद हाग कि दूदू कि दूदू कि अगए कि अगए पहके अगए कि कि पार्यों जुमरीत लिया के जुमके कहां भागा जा रहा है जरा इधर तो देख ओ तो तु फेरा गया बेना मेरी अजाज़त के यहां से हलसों के जोड़े नहीं जा सकते तो तेरे यह घोड़े कैसे जाएंगे पहले की मार भूल गया क्या देख अगर कुछ बागी रह गया हो तो उसका फैसला बात में कर लेते ह और हर्जा में जासते से हट जाएंगे रसिया तेरे पास रास्ता साफ हो जाएगा ये गठ्री तो मुझे जान से जांड wieder है कोई से हाथ तो लगा कर देखे हाथ का कर थैंक दूंगा तो काट के निया हैं हम हाथ बढ़ते हैं आरे ओ ढद beverage छीं गठी hayat दादी मा, दो पैर बीट गई, पिर्जू अभी तक नहीं आया मेरा दिल बैठा जा रहा है कई रास्ते में कुछ हो तो नहीं गया मैं उसे देखने जा रही हूँ देखो यहाँ बेटी, जाही रही हो तो रामू को भी साथ ले जाओ जंगल का मामला है कर दोननुऌ प्रिखो नहीं कर दोना जाओ कर दोनुप जाओ कर दोनुपराप जाओ दर्मपूर के जंगलों में बिर्जु वावबो पर कुछुलों कोने हमला कर दिया है क्या? क्या? बिर्जु पर हमला? अरिश्वाव करें असवरा बिर्जु को पर बिर्जु को अरे गल की गुछुल ने चलते है अरे पकड़ा जिए अरे बजाओ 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 राधा अरे भीकम बाबू अब छोड़िए ना इस हार सिंगार को आपकी धुलन की दोली तो निकल गई उस जंगल की तरफ जहां आपने बिर्जु के लिए चक्र भी होने चाहा है मैं राधा को किसी हाल में नहीं खो सकता हूँ उसको पान आए तो मेरी सिंदगी का मकसद है मैं काट डालूगा उस चंगल को और उडाले जाँगा अपनी राधा को ऐसी जगह जहां कोई हराम जादा नहीं पहुच सकेगा पर उदू राभ उडगे तो हमारा क्या होगा दूर हट कुटे बहुत हटी डाल चुका तुझे तो ये बात है पिक्रम बाबु को शायद ये नहीं पता कि जब कुटे को हटी नहीं मिलती तो वो भौकनी लगता है खबरदार अगर किसी ने हाथ उठाया तो एक-एक को भून के रख दूँगा जाकुर रनबीर सिंग के घर से चला हुआ महमान रास्ते में लुट जाता तो हम अपने आप को जिन्दगी भर माफ नहीं कर पाते तुम अपनी कमाई लेके वक्त से पहले अपने गाह पहुँच जाओ इन गुन्दों से हमने पट लेते हैं अगजा राधा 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 बिल्चू राधा छाटो बिल्चू राधा, तुम इसे समालो, मैंने देखता हूँ अगर अपनी जान बचाना चाते हो, तो जिस रास्ते से आये उसी रास्ते से वापस चले जाओ जनाब मैं तो लागी टाइप का टाइप जनाब जनाब यह मिलन नहीं होने दुमगा मैं तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी मेरी चाहत किसी और की हो जाए यह मैं बरदाश नहीं कर सकता ले जा रहा हूं मैं अपनी दुलन को और छोड़े जा रहा हूं चार कांदा देने वाले क्योंकि मैं चाहता हूं इदर इदर मेरी बाराद निकले और उदर इस साशिक का जनाजा चला पही! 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 लाजो का असली कातिल विक्रम है मालिक और कोई नहीं और उसी ने उसके सथ लोकी रोको, जार रोको ठावु साब, आप गारी सोगेगे, मैं शॉट कर चाता हूँ ठीकर फिर्जू, सम्मालना जार शॉट कर दो शॉट कर दो जार जार शॉट जार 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 यार जार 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 जशे जो आफ हो कि उएट ॉट उल आख़। जल आख़। खर जी नो आख़। आख़। नहीं भझा सब जोड़। झाध को मेल क हवाल करता। झाध मैं कता हो झाध को मेल करता। नहीं ऩा झाल करता। हुआ हुआ यद ह溜म हुआ है हुआ है हुआ अ हुआ हुआ रूपा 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 यह तो मौत के मुह में जान पूछ के क्यों चलिया है रूपा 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 जी यह सब यह सब मेरे लिए आखिर यह कुर्बानी करने की क्या जोरुद थी आपको ठाकुर साथ चलियो रूपा जी को हसे डाव चलिया जी बर्शू वाग बात कम है अपनी रादा को बच्छा लो रूपा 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 बचाओ आरिए टूर ए शज आज। हुआज हुआत! चाहे हुआ हुआएए! कुछो बिल्जू इस मादी के खुछ रहे हाद में देखो आये पारा मैं पिछला सब कुछ भूल कर तुम्हें अपना दामाद बनाना चाहता हूँ अब मेरी आखों से पट्टी हट गई है अब आपकी आखों से पट्टी हटी तो क्या हुआ चौधरी साहब जो होना था वो तो हो चुका बहुत देर हो चुकी चौधरी साहब बहुत देर हो चुकी कमाला है मैं सब कुछ सोना चांडी तुपया पैसा सब कुछ कमाला है आपकी शर्टों के मताबिक मैं जीत गया चौधरी साहब तेकि बहुत देखिये उदर देखिए चौदरी साहब कि मैं हार क्या गया मैं उसे हार गया चौदरी साहब जिसने मुझे जीतना सिखाया मैं उसे हार गया जिसने मुझे मिट्टी से सोना बनाया जिसने मेरी तकदीज समारी जिसने मेरा प्यार मुझे लटाया चौदरी साहब मैं जीत कर भी हार गया, चौदी साथ, मैं जीत कर भी हार गया रो मत परशू, मैंने कहा दाना, अपने सारे आसों मेरे पास छोचाना तुम्हारे चेहरे पर हमेशा मुस्कुरार ढोने जाए शायद किसमत में यही लिखा था सब कुछ बोलाकर अपनी जिन्दगी में वापस लुचाब रशूए अपनी जिन्दगी में वापस लुचाना जिन्दगी एक मंच है, जिस पर हर इनसान अपना करदार खेल कर चला जाता है जिन्दगी हर करदार से बड़ी है किर्दार और लोग खत्म हो जाते हैं पर जिन्दगी नहीं जिन्दगी चलती रहती है पर जिन्दगी जिन्दगी चलती रहती है किर्दार जिन्दगी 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 चलती है